अपने शरीर को स्वस्थ और सुन्दर बनाये रखने के लिए हमें भोजन, कपड़ों, उप्चार, शरण, विश्राम आदी की आवश्यक्ता होती है और इन सब बातों को पूरा करने के लिए आप सुबे से कड़ी मेहनत करते हैं फिर भी आप चाहे कुछ भी कर ले, एक दिन ये शरीर नश्ट हो जाएगा ये शरीर किसी भी तरह से अनन्तता तक नहीं रह सकता परन्तु आपकी आत्मा अनन्त जीवन को प्राप्त कर सकती है क्या आपने अपनी आत्मा के लिए कुछ किया है? सुबे से लेकर अपनी कड़ी मेहनत में, क्या आपने अपनी आत्मा के लिए कुछ किया है? अर्थात उस आत्मा के लिए जो अनन्तता के लिए है येशु मसी ने आपके पापों के लिए कुरूस पर मर कर आपके समक्ष अनन्त जीवन प्राप्त करने का मार्ग तयार किया है आपको बस अपने पापों से मन फिराना है अपने उधार करता के रूप में येशु मसी पर विश्वास करना है तभी आप अनंत जीवन प्राप्त कर सकते हैं